मध्य प्रदेश में lok sabha chunav का दौर जारी है, सियासत भी लगातार गर्म होती जा रही है। हम चौथे चरण के चुनाव की दहलीज पर हैं। निमाड़ मालवा की आठ सीटों पर चुनाव होने हैं और हम मौजूद हैं indore में एक ऐसी शख्सियत के साथ जिनको congress ने बहुत बड़ी जिम्मेदारी दी है और जो अक्सर अपने बयानों को लेकर चर्चाओं में रहते हैं। congress के प्रदेश अध्यक्ष jitu patwari जी हमारे साथ हैं। जीतू जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
जी धन्यवाद।
जिम में बैठे हैं हम jitu patwari के यहाँ पर, पसीने की बूंदें आप देख रहे होंगे इनके माथे पर है। जिम के बाद फील्ड में जमकर पसीना बाहर है।
नहीं, बात यह है कि जब ज़्यादा काम करना पड़ता है तो नेचुरली शरीर को थोड़ा रिमैप करना पड़ता है, वार्म अप करना पड़ता है, करना चाहिए, सबको करना चाहिए। ये भी कोई भी ज़िंदगी में सबसे बड़ी पूंजी स्वस्थ होता है और मैं मानता हूँ कि हर देश के हर नागरिक को कुछ न कुछ अपने शरीर के लिए एक घंटा, आधा घंटा योग, प्राणायाम, दौड़, एक्सरसाइज, साइकिलिंग, जो मन में आए, जो इसके पास जो संसाधन हो, करना चाहिए।
हम बात कर रहे थे अभी सियासत की भी बात कर रहे हैं, आप लगातार फील्ड में जा रहे हैं, कैसे देख रहे हैं चौथे चरण के चुनाव को?
नहीं, जब चुनाव चालू हुए थे तब एहसास था कि शायद हम पीछे हैं। चुनाव रिसेंट हारे थे और परिस्थितियाँ ऐसी थी, ये सबको आभास था, निराशा थी वर्करों में, और यही कारण था कि कई लोग हमारे इधर से डर के भाग गए कि क्या होगा, कैसे होगा, कब होगा, हिम्मत नहीं कर पाए। और अल्टीमेटली जब पहले चरण का चुनाव हुआ तो पूरे देश में एक मैसेज गया कि नरेंद्र मोदी जी के खिलाफ गया ये मैंडेट। जब दूसरे का हुआ तब और ज़्यादा ताकत से इस भावना को बनी और धीरे-धीरे congress और bjp बरोबरी की लड़ाई लड़ने लगी। मैं मानता हूँ चौथे चरण के चुनाव में लगभग चार सीट congress जीतेगी।
आठ में से चार सीट।
बिल्कुल।
मालवा इलाके में आप लगातार दौरे कर रहे हैं। indore की अगर बात करेंगे तो आपने देखा होगा कि बहुत बड़ा बदलाव indore में हुआ है। congress नोटा को प्रमोट कर रही है, akshay bam आपका साथ छोड़ के जा चुके हैं। कैसे jitu patwari एक प्रदेश अध्यक्ष के नजरिए से इस पूरे घटनाक्रम को देखते हैं?
मैं सुधीर जी कोई भी चीज़ छुपाता भी नहीं हूँ और मन क्रम वचन से ईमानदार आदमी हूँ। आज तक ईश्वर ने मुझे कभी भी किसी भी प्रकार का ईश्वर ने ये बदनामी नहीं दी कि मैं करप्ट हुआ या बेईमान हुआ। बहुत दुखी हूँ पूरे indore के घटनाक्रम से, पर नियति को जो मंजूर होता है वही होता है। क्या क्राइम हुआ और किसने किया? वो bjp जिसको इतना बड़ा प्रतिसाद indore की जनता ने दिया, हर बार सहयोग किया, सहायता की, विश्वास किया, उन्होंने लोकतंत्र की हत्या की।
अपहरण कर लिया लोकतंत्र का, एक पार्टी के प्रत्याशी का। क्या मैसेज है ये कि हम ताकतवर हैं, हम जनता को कुछ नहीं समझते हैं, जो चाहेंगे करेंगे। हमारे पास ऑप्शन थे कि हम किसी को समर्थन दे दें या फिर हम इस क्रिटिसिज्म को वेल फॉर्म में जनता को एक, एक, एक अवसर दें। indore की जनता को congress पार्टी ने अवसर दिया है कि ये दलगत राजनीति से ऊपर, मेरी हमारी कैसी indore की विरासत है माँ अहिल्या की, जिसने अपने बेटे को चुनवा दिया पैरों के
एक वीडियो भी आपने बड़ी भावुक अपील करते हुए लोगों से जारी की है।
तले। इसीलिए मैंने किया। ये स्वच्छता की बात आई, नंबर वन रहे हम। सुमित्रा महाजन जब हमारी माँ जैसी है, वो देश की संसद के सर्वोच्च पद पे बैठती थी तो फक्र महसूस होता था हमारे indore की। वो indore जो हमेशा आयाम पैदा करता है, उदाहरण पेश करता है, उसको अवसर मिला, नेति ने दिया है कि नेताओं की बुद्धि ठीक करे। क्या तरीका है कि चार लोग अभी हमारे congress पार्टी से लड़े और उधर कपड़े जैसी पार्टी बदल दी। मतलब ये क्या जनता को मूर्ख समझते हैं हम लोग? bjp अपनी ताकत का कितना भयंकर दुरुपयोग कर रही है।
आपने कहा कि जो नेता इस तरह के अहंकार दिखाते हैं या जिस तरह का कोई गुरूर दिखाते हैं, आपने खुद का भी कहा है कि हमारे जैसे नेताओं को जनता सबक दिखाए indore की।
सार्वजनिक जीवन में नेता को जनता से डरना चाहिए। जब मैं कहता हूँ सार्वजनिक जीवन में एक पॉलिटिकल वर्कर को जनता से डरना चाहिए तो वो सबके लिए है, एक व्यक्ति के लिए नहीं है। और जब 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 ये डर खत्म हुआ है तब तब अहंकार की पराकाष्ठा हुई है और वो पब्लिक को भुगतना पड़ता है, जनता को भुगतना पड़ता है। समाज में वो भावी पीढ़ी में एक, एक दुष्परिणाम आता है उसका। तो indore शहर को अवसर मिला है कि इनका bjp के खासकर लोगों को मिला है, कार्यकर्ताओं को मिला, जो ये सोचते हैं कि हमें हमारी पार्टी भी पसंद है और हमें अच्छी राजनीति भी चाहिए। जो ये सोचते हैं कि indore का एक अपना स्वाभिमान है, वोट का एक स्वाभिमान है, लोकतंत्र रहना चाहिए, भले मैं bjp का हूँ। सांसद जो बनेगा सर्वविदित है कैसे किसका बनेगा, क्योंकि मैदान इस तरह का, ग्राउंड इस तरह का बन गया है। हमने किसी व्यक्ति को समर्थन इसलिए नहीं दिया कि जनता को ऑप्शन दे नोटा का, क्रिटिसिज्म का, और हम चाहते हैं क्रिटिसिज्म हो, परिणाम पे असर नहीं है इसका, पर मैसेज है। नेताओं को आत्ममंथन करने का एक अवसर है, पब्लिक को भी अवसर है कि पब्लिक ईमानदार होना चाहती है क्या? अगर पब्लिक ईमानदार नहीं होना चाहती है तो फिर वो एक्सेप्ट कैसे, वो कैसे महसूस करते कि नेता ईमानदार है? क्योंकि वो बेईमान नेताओं को, करप्ट नेताओं को, जो क्राइम को पसंद करते हैं, उन नेताओं को सपोर्ट दिन रात करती जाएगी। कभी अपनी पार्टी के लिए करती है, नेता को पसंद नहीं करती है। पर अब पार्टी का भी नुकसान नहीं है और नेता भी क्राइम करने वाला है तो फिर उसको सबक सिखाना है, नुकसान भी कुछ नहीं है। ऐसी दवाई जो बीमारी भी ठीक करे और नुकसान भी नहीं हो, तो ऑप्शन है indore शहर की जनता के पास।
तो एक प्रदेश अध्यक्ष होने के नाते jitu patwari राजनीति को जैसे आपने क्राइम की बात की कि नेता की बात कही तो लगता है कि पार्टी में कुछ बड़े बदलाव देखने को मिलेंगे। इस तरह के आपराधिकरण जो राजनीति का होता है उसमें कोई बदलाव की प्लानिंग है jitu patwari जी की?
जिस तरह की पॉलिटिकल सिचुएशन है उसमें बहुत से हिम्मत से निर्णय लेने पड़ते हैं। अभी जब मैं चार, साढ़े तीन, चार महीने मुझे अध्यक्ष बने हुआ, तब से लेके आज तक हेवी ताप है, संघर्ष है, पल पल पे आने वाली चुनौतियां थी, सबको सामना ईश्वर ने करवाया है। मैं मानता हूं congress पार्टी एक ऐसा विजन लेके निकलेगी मध्य प्रदेश में कि इस बार 28 का जब चुनाव होगा तो जितना भयंकर बड़ा बहुमत congress bjp को मिला उससे बड़ा congress को मिलना चाहिए। तब तो हमने अपनी ईमानदारी से जनता के लिए कुछ किया, कोशिश।
लेकिन बड़ा संघर्ष jitu patwari के सामने है कि आप प्रदेश अध्यक्ष बने और एक एक कर बड़े बड़े नेता, कई नेता साथ छोड़ते चले गए।
मेरे
क्या चल रहा था मन में?
नहीं, कुछ नहीं चल रहा था। मैं विचार कर रहा था कि ऐसा क्यों हो रहा है, नीति ऐसा क्यों, मेरे साथ कोई गलती नहीं हो रही। आत्ममंथन भी किया, मेरी कोशिशों में तो कमी नहीं है, वो भी आत्ममंथन किया, पर सबका जब सार निकला तो ये निकला कि कुछ लोग अपनी उम्र के कारण, अपने राजनीतिक कैरियर के कारण, कुछ अपने पारिवारिक दृष्टिकोण से, कुछ सत्ता के पास रहना चाहते हैं। congress में उनको संभावनाएं कम दिखती है, उधर ज़्यादा दिखती क्योंकि उनकी उम्र जाती जा रही, संघर्ष का मादा नहीं है अब उसमें, उनमें। तो मोटे तौर पे इस तरह के लोग मिले जिनका बड़ा व्यापार है या सरकार से रिलेटेड व्यापार है या भविष्य को लेकर डरे हुए हैं। तो मैं सोचता हूँ ऐसे लोग अब विपक्ष में रह के काम भी नहीं कर सकते, सरकार से लड़ भी नहीं सकते थे। तो मैं गए उसका दर्द है, पर गए उसका डर नहीं है। मैं मानता हूँ कि ए, मतलब चुनौती आई, बहुत शुरू शुरू में थोड़ा ऐसा भी लगा, पर अब मैं सुकून में हूँ कि ओके, हमें फ्रीडम मिल रहा है नई पार्टी बनाने का, नई सोच से, नए विचार से, नए अनुशासन से, नए लोगों को प्रमोट करने का। और आप देखोगे कि जो हम हिंदू धर्म में ये कहते हैं, जो होता है अच्छे के लिए होता है, जो हुआ अच्छे के लिए हुआ है।
हम congress प्रदेश अध्यक्ष jitu patwari जी के घर पर मौजूद हैं और जिम से निकलकर नीचे आए हैं हम लोग मैदान में, ताकि सुबह सुबह की खुली हवा में खुलकर बातें भी हो सकें। अभी आपने बहुत सारी चीजें बताई जब हम चर्चा कर रहे थे, तो बयानबाजी को लेकर आप चर्चा में रहते हैं, आप कुछ बोलते हैं, अर्थ कुछ निकल जाता है क्या?
नहीं, ऐसा कभी नहीं होता है। सार्वजनिक जीवन में हमेशा कोई भी व्यक्ति अच्छे के लिए अपनी बात कहता है, अपने आइडियोलॉजी के लिए कहता है। हम विपक्ष में इसलिए bjp के क्रिटिसिज्म के लिए हमें बात कहनी चाहिए, सरकार के विरोध में उसकी कमियां बतानी चाहिए, पर फिर भी इन सब बातों में हम इंसान हैं। इसके बाद भी हम एक राजनीतिक वर्कर हैं, वो भी सामने वाले भी इसी देश के हैं, हमारे दुश्मन नहीं है, विरोधी नहीं है, विरोधी है वैचारिक रूप से, दुश्मन नहीं है। तो मैं मानता हूँ कोई भी कभी भी बयान में ऐसा नहीं देता हूँ जो दुर्भावना वाला होता है।
नेचुरल है, स्वाभाविक है, जो एग्रेशन से बात कहनी है वो कहनी पड़ेगी। अगर आप हंस के तो किसी के क्रिटिसिज्म नहीं कर सकते हैं और करना होगा हंस के तो वो हंस के ही किया जा सकता है, तो कोई ऐसी बात नहीं है। पर नहीं, बात मेरी बड़ी बहन है, मैं जब वो congress में थी तब मेरा उनका बहुत पारिवारिक रिश्ता था और बहुत वो मतलब हम पास में एक टेबल पे बैठते थे और मेरा उनसे व्यक्तिगत रूप से मैं कभी आज तक बहुत अच्छी महिला है और वो स्लिप ऑफ टंग था।
इमरती देवी वाला बयान आपका बड़ा चर्चित रहा।
और जैसे ही मुझे दो बजे रात को एहसास हुआ इस बात का कि मेरे से गलती हो गई, मैं तो बोल के निकल गया था, तो मैंने दो बजे रात को ट्वीट किया और माफ़ी मांगी। बड़ी बहन माँ जैसी होती है, तो भूल से भूल हो उसको मतलब कैसे कह सकते हैं, पर हाँ चूंकि गलती है तो मेरा विरोध किया bjp ने, स्वीकार्य है, और उनने एफ आई आर की, स्वीकार्य है। मेरी गलती थी जो जानबूझ के नहीं थी, मानसिक रूप से क्राइम नहीं था वो, वो होने वाली घटना एक्सीडेंट था।
हमें पता चला कि बयान के बाद इतने आप चिंतित हो गए कि रात भर सो नहीं पाए।
बिल्कुल ऐसी जब अच्छा इंसान जो होता है, हम सार्वजनिक जीवन में क्यों हैं, पब्लिक के लिए। और चूंकि ऐसा दो बजे पता चला तो मेरे को रात भर बेचैनी रही कि क्या हो गया मेरे से ये, तो मैं मानता हूँ इस बात को, इसको अस्वीकार किया ही नहीं है। गलत बात किसी भी प्रकार से अस्वीकार्य हो ही नहीं सकती, उसको स्वीकार करना पड़ेगा और माफी मांगनी पड़ेगी, स्वीकार की।
लगातार प्रदेश के दौरों पर आप जा रहे हैं, आपने देखा होगा कि दोनों पार्टियों के बड़े-बड़े नेता सीटों पर आ रहे हैं और प्रचार प्रसार कर रहे हैं। अब तो चूंकि मध्य प्रदेश में आखिरी दौर का चुनाव है, ऐसी स्थिति में मणिशंकर अय्यर ने एक बड़ा बयान दे दिया पाकिस्तान को लेकर। क्या लगता है पाकिस्तान के परमाणु बम का सम्मान करना चाहिए? और मजाक के तौर पर लोग कहते हैं कि चुनाव में मणिशंकर अय्यर जब कुछ बोलते हैं तो लगभग मिस कर रही थी जनता।
congress पार्टी ने उनकी बात को डिनाई कर दिया है और मैं मानता हूं कि ऐसे जितने भी बयान आते हैं पार्टी का इससे सरोकार ही नहीं होता है। पार्टी की लाइन क्लियर है, साफ है और वो पार्टी स्टैंड से क्लियर होती है रोज।
सैम पित्रोदा ने भी ऐसे ही बयान दिया है और विरासत का टैक्स की बात की है।
सैम पित्रोदा से इस्तीफा, वो भी congress पार्टी का कोई उससे लेना देना नहीं था। वो उनका जो था अमेरिका में रह के यहाँ बात करना और उस पर फिर बयान का जिक्र करना, तो सैम पित्रोदा को पार्टी से पद से मुक्त कर दिया है।
और चुनाव को लेकर मध्य प्रदेश में खास तौर पर आठवें, आठ सीटों पर जो चुनाव होने हैं चौथे दौर में, यहाँ पर
ये हम ही है, ये congress पार्टी है जो ऐसा करती है कि जो आपने दो बयान की बात की, हमने सरे से और सजा दी। मोदी जी एक बलात्कारी का इतना बड़ा तीन हजार वीडियो आए, पर मोदी जी ने आज तक उस पर कोई एक्शन नहीं लिया। मोदी जी ने कभी bjp की किसी कमी पे जब, जब ऐसी कोई घटना होती है तो वो अपनी जगह खड़े रहते हैं। उन्होंने टोनी जो मिश्रा है उसको टिकट दिया, फिर इधर अभी इसके भी, इसको भी टिकट दिया, सांसद बनाया, फिर उसके लिए वोट मांगे, सभाएं की, फिर जो पहलवानों की जिसने असमत लूटी उसका आरोप सिद्ध हो गया, उसके भी बेटे को टिकट दे दी। bjp और congress में अंतर को समझो, गलती होती है स्वीकार करती है और पब्लिक के सामने स्पष्ट दिखती है। bjp क्राइम भी करती है और कहती है हम ऐसे ही हैं, करेंगे, तुमसे जो हो कर लो। ये अंतर है और यही लड़ाई है देश में।
हाँ, अभी हम indore की बात करते हैं कि indore की सीट पर चुनाव होना है। bjp के कद्दावर नेता और मंत्री है कैलाश विजयवर्गीय जी, उनसे जब हमने सवाल किया था कि jitu patwari जी इस तरह के बयानबाजी करते, कुछ करते, प्रदेश अध्यक्ष के तौर पर है, तो उनका कहना था कि jitu patwari को अभी मैच्योर होना बाकी है, उनमें इतनी परिपक्वता नहीं है।
उनने जो सीख दी उसको, चूंकि उम्र में बड़े हैं तो स्वाभाविक रूप से जो अच्छी बात आती है उसको स्वीकार करना चाहिए।
jitu patwari का राजनीतिक पक्ष बहुत सारे लोगों ने देखा है। अभी हम जिम में चर्चा कर रहे थे तो व्यक्तिगत पक्ष जो jitu patwari का है कि भावुक व्यक्ति के तौर पर आपके देखा, जब आप बात करते हैं कि लोग आज jitu patwari को प्रदेश अध्यक्ष के तौर पर देखते हैं, लेकिन jitu patwari का ये रास्ता जो था वो आसान रहा इतना?
बिना संघर्ष से कुछ नहीं होता है और जो ईश्वर जब दे दे आपको, इसका मतलब है कि आप उन क्षमताओं को, नियति को यही मंजूर था। आपको सफलता दे तो भी स्वीकार होगी, असफलता दे तो भी स्वीकार होगी। असफलता में भी कुछ राज है, कुछ अच्छा है, ये एहसास हमें हर वक्त करना चाहिए। जहाँ तक प्रश्न है केवल मेरी यात्रा संघर्ष की रही, ऐसा नहीं हो सकता। हर व्यक्ति की यात्रा अपनी होती है और उसका अपना संघर्ष होता है। तो सबसे महत्वपूर्ण होता है एक अच्छा इंसान बना रहना। हम आज आखिरी दिन है, शायद कल नहीं रहे, ये एहसास है अंतर मन में बना रहना। मतलब आपको ये हमेशा एहसास रहना चाहिए कि मैं जो कर रहा हूँ वो ईश्वर देख रहा है और एक शक्ति है जो देख रही है, और जो मैं करता हूँ वो पॉजिटिविटी के लिए होना चाहिए, न कि नकारात्मकता के लिए। हमारी कोशिश पूरी होती है कि हम लोकप्रिय बने, पर लोकप्रिय बनने के लिए हम अपने आप को अच्छा इंसान नहीं बनाए, ये संभव नहीं है। जो मूवमेंट होता है, जो इवेंट होता है, थोड़े दिन का होता है, पर जो वास्तविकता होती है वो हरदम आपके साथ चलती है। तो अच्छा इंसान होना जरूरी है।
jitu patwari की सुबह की शुरुआत होती है स्वास्थ्य के साथ, स्वास्थ्य का ध्यान रखते हैं, अच्छे अच्छे प्रेरणादायक वीडियो सुनते हैं। अभी हमने देख रहे थे कि हम जब आपके पास पहुंचे तो आप प्रेरणादायक वीडियो सुन रहे थे और उससे आप जो आपकी बातें निकल कर आती है, एक jitu patwari का अलग रूप मुझे देखने को मिल रहा है।
नहीं, बात यह है कि आप एक्सरसाइज करते हो तो आप अपना शरीर काम कर रहा है, साथ ही साथ आपकी मेंटलिटी, आपके माइंड की एक्सरसाइज होना चाहिए और उसमें रोज विचार पॉजिटिव जाना चाहिए, तब आप पॉजिटिव दिन भर रह सकते हो। रोज सोचो, रोज मोटिवेशन के पार्ट आपको मिले तो आप उस तरीके का इवेंट करते हो, माइंड रूप से आप मिलते हो, लोगों से बात करते हो, निराशा आती है तो उसको वापस पॉजिटिविटी में ले जाते हो। तो मैं मानता हूँ जो महापुरुष होते हैं, जो अच्छे, जिन्होंने किताबें बड़ी बड़ी लिखी, जो जिन्होंने नाम कमाया, और जिसमें महात्मा गांधी से लेके भगवान ईश्वर से लेके आज तक की जितनी भी हमने कथाएं सुनी, हर हर व्यक्ति आपको ये सीख देता है कि जीवन चलते रहने का नाम है और एक दिन अंत होगा, सबका होगा। कुछ चीज़ ऐसी नहीं है जिसको बचना है इस धरती पे। तो मैं मानता हूँ कि ये प्रकृति ईश्वर है और इस प्रकृति को ईश्वर मानते हुए आपको अपने जीवन को पॉजिटिविटी से ले जाना है, सकारात्मक जीवन जीना है, लोगों का, जीव का, प्रकृति का भला करने की कोशिश करना है, तो फिर आपको सोचना अच्छा है। तो वो इस तरह के जितने भी सुनता हूँ मोटिवेशन के, जितने भी अब नाम लूँगा तो कई विवाद हो जाएंगे, तो उनसे पॉजिटिविटी अंतर्मन में आती है।
सपनों का पीछा करने के बाद किसी महापुरुष ने कही थी कि अगर आप सपने देखते हैं तो उनका पीछा करो और उनको पूरा करने में जुट जाए। jitu patwari 20 साल का एक युवा जब थे, जिस जगह हम खड़े हैं यहां से जब गुजरते थे तो सपना देखते थे कि इस जगह पे मेरा घर हो।
बीस साल पहले तो ऐसा था क्या जिंदगी मुझे सफल करेगी कि नहीं, कभी कुछ मिलेगा भी कि नहीं। मैं सोचता था यार जिंदगी में एक बार विधायक बन जाए तो हमारी राजनीति सफल हो जाएगी। तो ईश्वर ने मतलब इतनी यात्रा करवा दी और मैं मानता हूँ कि मैंने जैसा असफलता भी कुछ सीख देती है, असफलता भी कुछ होता है, कुछ पॉजिटिव है, इसके लिए ही हुआ है। ये इस इस उम्र में आके पता चला। और मेरे पास दो रास्ते रहते हैं, एक रास्ता है सहयोग, सहायता का, सहयोग का, सकारात्मकता, एक रास्ता है सुविधा का। मैंने कभी सुविधा का रास्ता नहीं चुना। सुविधा के रास्ते में थोड़ी शार्ट उम्र होती है, छोटी उम्र होती है। ये संघर्ष की जो यात्रा है ये लंबी उम्र है और अपने आत्मसम्मान को बनाने वाली है। कई लोग मेरे साथ के सुविधाओं के साथ चले गए, मुझे और मजबूती मिली कि मुझे संघर्ष के साथ रहना है हूँ, और यहाँ तक ईश्वर लाया तो आगे भी कुछ अच्छा होगा।
jitu patwari जी का पारिवारिक बात है कि पत्नी ने बहुत सहयोग किया संघर्ष के दिनों में।
नहीं नहीं पत्नी
हमने अभी देखा कि छोटी सी एक नातन आती है, शायद मुझे लगता है कई लोगों को नहीं पता होगा कि jitu patwari एक प्यारी सी बच्ची के नाना भी हैं।
नहीं, मेरी बहुत छोटी उम्र में शादी हो गई थी, तो जिसको जब अवसर मिलता है, जब मतलब पहले अवसर मिला पहले पाया, तो ये हुआ। और मैं मानता हूँ सभी का जीवन जो होता है सहयोग का होता है और सब परिवार एक दूसरे को सहयोग से, हमारे भी परिवार ने पूरी धर्म, मेरी धर्मपत्नी ने या मेरे माता पिता का, मेरे भाइयों का, पूरे परिवार का खूब सहयोग रहा। यही कारण था कि मैं इतनी जिदारी से ये सार्वजनिक जीवन जी पाया। मैं मानता हूँ कि सबका ही होता है, हमारा भी था। और जहाँ तक है, हाँ, पूरा भरा पूरा परिवार है, नेचुरल है, नातिन है, अच्छा लगता है, उससे खुशी भी होती है। कितना भी थके हुए आओ और उसको हाथ में लो तो बहुत अच्छा लगता है।
जब jitu patwari को लेकर कई तरह की बातें होती है, हर व्यक्ति के जीवन में ऐसा होता है कि उसके पास कोई परेशानी होती है या उसको लगता है इस समय कि बड़ी परेशानी की स्थिति हो रही है, मैं परेशान हो रहा हूँ, अपनी बात मुझे शेयर करनी चाहिए किसी करीबी से। jitu patwari किसको ऐसा करते हैं?
मैं बहुत सी बातें खुद से पूछता हूँ, कुछ ऐसी उलझन होती है तो उसका समाधान क्या होगा, फिर समाधान ढूंढ लेता हूँ और फिर उस पर करेक्शन के लिए किसी से सहयोग लेता हूँ। अल्टीमेटली जीवन मेरा है, जीवन के किसी भी पहलू से, किसी भी संघर्ष से, किसी भी व्यवस्था से लड़ना मुझे है या उसका उस पर पार मुझे पाना है, तो निर्णय मुझे ही लेना है। फिर हाँ, उसमें करेक्ट करने के लिए कई लोगों की जो जिस समय जिसकी आवश्यकता होती है उससे बातचीत होनी चाहिए, होती भी है।
बहुत बड़ी टीम है jitu patwari के पास, खासतौर पर युवा नेता होने के नाते युवा नेताओं की अच्छी टीम jitu patwari के पास है। अब इस चुनाव के बाद आगे बहुत लंबा सफर तय करना है, लंबे गैप के बाद एक चुनाव आएगा, तो टीम jitu patwari को बनानी है। कितना बड़ा संघर्ष आप देखते हैं, लगातार बीच में लोग छोड़कर भी जाएंगे, कुछ लोग आएंगे भी।
अच्छा राजनीतिक व्यक्तित्व या अच्छी सोच, अच्छा विचार वो होता है कि जिस दिन जो समाप्त हो उसी दिन से दूसरे की तैयारी। हम चुनाव हारे, उसी दिन तीसरे दिन मुझे अध्यक्ष बनाया। मैं मानता हूँ उसी दिन से 2028 की तैयारी चालू है।
चुनाव हारते लोग सोच रहे थे कि jitu patwari खत्म हो गए।
नहीं, बात मैं ये लोग क्या सोचते हैं इसका उत्तर मेरे पास नहीं है, पर मैं जैसा मानता हूँ जो नीति तय करती है उसमें कुछ अच्छा है। अगर मैं, मैं मानता हूँ कि ऐसे में कुछ हुआ, इन्हें ईश्वर ने किया, ईश्वर जो हम चाहते हैं वो अच्छे के लिए, हमारे लिए, पर ईश्वर जो चाहता है वो और अच्छे के लिए। ये मेरा अंतर मन में बना हुआ किस्सा है और मैं उसी पे यात्रा करता रहता हूँ।
नियति पर jitu patwari का बहुत भरोसा है।
सौ प्रतिशत। अगर ये पेड़ है, ये सांस लेते हैं, ये ऑक्सीजन छोड़ते हैं, ये दिखती नहीं है। जो हम ऑक्सीजन लेते हैं वो नहीं दिखती है। ये सूर्य रोज उगता है, रोज किरणें देता है, इन्हें कोई शक्ति तो है। इंसान एक जैसा है। ये धर्म तो लोगों के इंसानों के बनाए हुए हैं या नियति ने तय कर लिए, ये समझ लें। पर जो प्रकृति है, ये तो ब्रह्मांड तो ईश्वर का बनाया हुआ, कोई शक्ति का बनाया हुआ। तो अगर है तो उसको मानना चाहिए कि उसने आपको यहाँ भेजा, इसी घर में पैदा किया, आप इस लायक बने, आपको हर संघर्ष से निकाला। उसे सब अलग-अलग व्यक्तित्व का अलग-अलग संघर्ष है। हम सोचते हैं कई लोग बहुत उत्साही होते हैं, फिर भी यात्रा उनकी छोटी हो जाती है। कई लोग बहुत बहुत संघर्ष के होते हैं पर यात्रा से निकल के फिर सफल भी होते हैं। तो मैं मानता हूँ कि नियति, ईश्वर, कोई ताकत, कोई शक्ति, ये प्रकृति सब है।
धर्म राजनीति का एक बड़ा हिस्सा माना जाता है। आपको लगता है कि धर्म की बातें अगर हम करते हैं या कोई चीज करते हैं सियासत में कितना जरूरी आप मानते हैं?
नहीं, जीवन जीने की एक शैली है धर्म, और उसके आधार पे जीवन की अंतिम यात्रा तक, मोक्ष तक ले जाने का एक माध्यम है धर्म। पर धर्म राजनीति में भावना से का उपयोग करके राजनीतिक लोग वोट लें, ये एक आजकल सरल रास्ता हो गया है। पर धर्म का राजनीति से उतना वास्ता नहीं है जितना धर्म एक अपना व्यक्तित्व का, खुद के पर्सनल अपनी आस्थाओं का विषय है और राजनीति संसार को, समाज को, व्यवस्था को चलाने का हिस्सा है। पर चूंकि धर्म में भी बहुत सी बातें न्याय करने की आती है, डिसीजन लेने की आती है, धर्म में भी बहुत सी बातें आपको सही और गलत में चुनने की आती है, तो कई जगह कई बातें एक दूसरे का सहयोग करती
खासतौर पर अलग-अलग चीजों को लेकर बात होती है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने एक इंटरव्यू में कहा था कि congress ओबीसी जो वर्ग है, पिछड़ा वर्ग जो है, उसका हक मारकर मुस्लिमों को आरक्षण देना चाहती है। तो आरक्षण का मुद्दा कितना आप जरूरी मानते हैं या आरक्षण किस हिसाब से होना चाहिए?
है। नहीं, नरेंद्र मोदी तो ऐसे व्यक्तित्व है, कभी भी एक बात पे टिकते ही नहीं है वो। यही बात उनने इंटरव्यू में कही कि congress ने मुसलमानों को के लिए कुछ नहीं किया, केवल वोट बैंक समझा, और भाषण में कहा कि जो भी संपत्ति है मुसलमानों को देना चाहती। दोनों बातें उन्हीं की है, सर्च करोगे मिल जाएगी, कॉन्ट्राडक्शन है। नरेंद्र मोदी जी असल में उन्होंने आज तक जो बोला, जितनी भी बातें कही, जितने भी भाषण किए, जितने भी सब्जबाग दिखाए, इंडेक्स ये कहता है वो फेल हुआ है। वो आज जो भाषण कर रहे हैं या वोट मांग रहे हैं, वो किस बात का मांग रहे हैं? वो झूठ और एक तरह से फरेब का मांग रहे हैं, ये गुमराह करने का मांग रहे हैं, वो सच का नहीं मांग रहे हैं। देश सबसे ज़्यादा गरीब है आज, जो नब्बे प्रतिशत लोग हैं, दस प्रतिशत के पास संपत्ति है। लड़ाई तो है, अगर ये क्रांति नहीं लाएगी तो क्या होगा? जब rahul gandhi जी कहते हैं कि मुझे कास्ट का गणना करानी चाहिए, जातिगत जनगणना होनी चाहिए, तो क्यों बोलते हैं? वो इसलिए बोलते हैं कि इस देश में एक अपर कास्ट का गरीब है, एक जो ओबीसी एसटी एससी का गरीब है। आखिर गरीबों की भी तो एक कौम है और सरकार उसके लिए नहीं हो और केवल दस प्रतिशत के लिए हो, तो ये देश के लिए क्या उचित है? ये, ये तुलनात्मक क्या सफलता लाके देगी देश को? अल्टीमेटली नहीं लाके देगी। तो मैं मानता हूँ rahul gandhi वास्तविकता में है और मोदी जी मैजिक में है।
rahul gandhi जी ने भारत जोड़ो यात्रा की थी, उसके बाद फिर एक यात्रा निकाली, लगातार आपने उनका साथ निभाया है। जब rahul gandhi का चुनाव क्षेत्र अभी बीच में चेंज होने की बात हुई कि रायबरेली जा रहे हैं, लेकिन लंबे समय से आप rahul gandhi को देख रहे हैं, कितना परिवर्तन आप पिछले पांच साल में rahul gandhi में देखते हैं?
rahul gandhi बहुत अच्छे इंसान हैं और rahul gandhi वास्तविकता में जीना चाहते हैं, निडर इंसान है। ये जरूर है कि वो जो बात अपनी कई बार कहते हैं वो बात पब्लिक को उस तरीके से कनेक्ट करना चाहिए, शायद नहीं कर पाती है, पर उसके बावजूद rahul gandhi जी अपनी बात पे अड़े रहते हैं और अल्टीमेटली जनता उसको सही समझती है और सही होती है। आज तक उन्होंने जो बयान दिया और मोदी ने सबसे ज्यादा उसको क्रिटिसिज्म किया, सबसे सही वो निकले। वो चाहे कोविड की बात हो, कोविड आने वाला था तब rahul gandhi ने कहा था आएगा, चेतो नहीं चेते। और ये एक एक चीज की बात, नोटबंदी को लेके हो, नोटबंदी का कोई फायदा नहीं होगा, rahul gandhi ने कहा था, वही हुआ। फिर देश में आर्थिक अराजकता है, उसका कुछ नहीं हुआ। कहा मोदी जी दो तीन चार दस उद्योगपतियों के दोस्त हो, आखिर निकला। आखिर इस देश में नरेंद्र मोदी जी ने जो बोला उसका सबसे ज्यादा क्रिटिसिज्म rahul gandhi ने किया और तथ्य और तर्क से किया, और वो सही निकले। और आज देश उसको समझ रहा है, पहचान रहा है और आत्मसात कर रहा है।
दिग्विजय सिंह भी लगातार अपने बयानों को लेकर चर्चाओं में रहते हैं। इस बार राजगढ़ से उम्मीदवार उनको बनाया है और congress पार्टी को मजबूत करने में एक बड़ा हाथ दिग्विजय सिंह का रहा है। उनके बयानों को आप कैसे देखते हैं एक प्रदेश अध्यक्ष के नाते?
नहीं, <clears throat> Digvijay Singh ji के जो बयान होते हैं वो भी मैं मानता हूँ ज़्यादातर जीवन की वास्तविकताओं के आसपास, राजनीतिक वास्तविकताओं के आसपास होते हैं, पर पर्टिकुलर बयान की बात होगी तो मैं बता पाऊंगा, बाकी तो अच्छे इंसान हैं।
चुनाव के आखिरी दौर में हम हैं, खास तौर पे indore में जो परिवर्तन हुआ है उसको लेके jitu patwari प्रदेश अध्यक्ष होने के नाते थोड़े आहत तो होंगे ही, और अब चुनाव का आखिरी दौर है तो indore की जनता से क्या आप अपील करना चाहेंगे?
indore
क्योंकि जबकि ऑफिस जब हम पहुंचे तो देखे कि नोटा के बहुत सारे बोर्ड पड़े थे।
indore में जो घटना घटी ये राजनीतिक क्राइम है, ना राजनीतिक माफियागिरी है। एक ऐसी पार्टी, एक ऐसा नेता जिसको बहुत ऐतिहासिक समर्थन indore की जनता ने दिया। bjp के लोग हैं, वो bjp के हैं, पर हमारे विरोधी हैं, पर इंसान हैं, इसी देश के हैं और ये देश उनके लिए महत्वपूर्ण है। जिस व्यक्ति को इतना बड़ा प्रतिसाद मिला और वो हरकत छोटी करता है, ऊंची करता है। bjp तीन चार पांच बार से सांसद है, नगर निगम उनकी है, अभी आठ के आठ विधायक नौ के नौ उनके जीत गए। उसके बाद भी प्रत्याशी का अपहरण करना क्या बताता है? हम दादा हैं, हम मजबूत हैं, हम ताकतवर हैं, और फिर उसका मखौल भी उड़ाते हैं। मैं indore की जनता से प्रार्थना करना चाहता हूँ, खासकर bjp के कार्यकर्ताओं से, ये इस पूरे घटनाक्रम के बाद कमी हमारी क्या रह गई, उस पर तो आत्मचिंतन भी हुआ, चिंता भी हुई, दुख भी हुआ और परेशानी भी है, पर ये indore शहर को नियति ने तय करके दिया है कि अब आपको ये मैसेज देना है कि नेताओं को के अहंकार को आप मिनिमाइज करो, चकनाचूर करो। आप नोटा एक ऑप्शन है, कृपया करके विचार करो कि डिसीजन पे इस पे असर नहीं होगा, पर आपके एक नोटा वोट दबाने से पूरे देश में एक मैसेज जाएगा कि indore जागरूक जनता का शहर है, पार्टियों से ऊपर उठकर समाज में अच्छा करना चाहता है, नेतृत्व करता है पूरे देश में indore इस बात का कि हम सबसे अलग है। जब माँ अहिल्या ने अपने बेटे को हाथियों के नीचे गलत बात के लिए चुनवा दिया था, वही पूर्वज है हमारे, हम भी निर्णय ले सकते हैं कि हमारी पार्टी भी अगर गलत करेगी तो उसके खिलाफ खड़े रहेंगे। मैं indore शहर के परिवारजनों से, खासकर bjp के लोगों से, नेताओं से, पार्टी और विचार से ऊपर उठकर indore का सम्मान बढ़ाओ, वोट का और लोकतंत्र का सम्मान बढ़ाओ। कृपया करके, हो सकता है मेरे में कोई कमी हो, मेरी पार्टी में कोई कमी हो, पर उसके बावजूद indore शहर अपना है, जो सही है वो निर्णय लो। धन्यवाद।
यह jitu patwari, शायद जितनी बातें इस इंटरव्यू में निकल कर आई है jitu patwari के, उसमें कई रूप देखने को मिले। शरीर को लेके जागरूक है, सियासत को लेके जागरूक है, और साथ ही साथ जब जनता की बात आती है तो एक इंदौरीपन jitu patwari में देखने को मिला है। और jitu patwari ने जनता से अपील की है कि आप लोकतंत्र के सम्मान के लिए अब बात करें, और साथ ही साथ जो घटनाक्रम indore में हुआ है उसको लेकर साथ में भैया एक मिनट आपको रुकना था। यह है jitu patwari, congress के प्रदेश अध्यक्ष हैं और आज जब हम इंटरव्यू में उनसे मिले तो उन्होंने हर मुद्दे पे खुलकर बात की। शरीर को लेकर जागरूक है, स्वास्थ्य को लेकर जागरूक है, साथ ही साथ आध्यात्म का एक पुट jitu patwari के अंदर देखने को मिलता है। अपनी गलतियों को पूरे दम्भ से, पूरी जिम्मेदारी से स्वीकारते हैं और साथ ही साथ ऐसे अहंकारी नेताओं को सबक सिखाने की अपील जनता से करते हैं। वो कहते हैं कि अगर मैंने गलत किया है तो मुझे भी आप सबक सिखाइए, लेकिन अगर वोट आ रहे हैं, आखिरी दौर की वोटिंग हो रही है, तो जनता लोकतंत्र की रक्षा के लिए और अपनी जिम्मेदारी निभाते हुए पूरे जिम्मेदारी के साथ वोटिंग करे। बहुत बहुत बात करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद सर, आपका बहुत बहुत।
धन्यवाद भैया, thank you.